हाय, मैं हूँ योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
Bollywood actor Vidyut Jammwal action genre को कॉन्कर करते हुए नजर आए हैं अब तक बॉलीवुड में। वेल बता दें कि अब विद्युत जामवाल हमें नजर आने वाले हैं एज शेर सिंह राणा। जी हाँ, ये एक बायोपिक है और पहली बार एक बायोपिक में हमें विद्युत जामवाल नजर आएंगे। इस फिल्म को डायरेक्ट करने जा रहे हैं श्री नारायण सिंह और प्रोड्यूस करने जा रहे हैं विनोद भानुशाली। शेर सिंह राणा जो है एक रियल मैन की स्टोरी है। ये फिल्म एक थ्रिलर फिल्म बताई जा रही है एक बायोपिक के अलावा। वहीं बता दें कि ये है एक डेंजरस जर्नी जो हम इस फिल्म में देखने जा रहे हैं। इस फिल्म में काफ़ी एक्शन भी दिखाया जाएगा, जिसकी वजह से विद्युत जामवाल इस फिल्म के लिए करेक्ट फिट बैठते हैं। हमें बॉलीवुड में आए दिन फ्रेश पेयरिंग देखने को मिलती है। वेल बता दें कि फिल्म मेकर्स जो हैं टाइम एंड अगेन एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं न्यू पेयरिंग्स के साथ, और ऐसा ही कुछ एक्सपेरिमेंट करते हुए नज़र आ रहे हैं करण जौहर। वेल बता दें कि वो बहुत जल्द अपना नया प्रोजेक्ट अनाउंस करने जा रहे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा बताया जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट में हमें एक ब्रांड न्यू पेयरिंग देखने को मिलने वाली है और वो पेयरिंग होगी अनन्या पांडे, वरुण धवन और इब्राहिम अली खान की। तीनों को हाल ही में उनके ऑफिस के बाहर स्पॉट किया गया था टाउन में और वो तीनों सेम टाइम पर ही आए थे। वेल, अभी ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट और रिवील नहीं किया गया है, लेकिन फैंस ये स्पेकुलेट कर रहे हैं कि हो ना हो ये एक न्यू प्रोजेक्ट के लिए है। वुमेन इंडियन क्रिकेट टीम जब हारी अपने must win encounter against South Africa के साथ थ्री विकेट्स के चलते आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप की हम बात कर रहे हैं और वुमेन्स इंडियन क्रिकेट टीम के सपोर्ट में खड़ी उतरी एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा। उन्होंने अपना सपोर्ट जताया। अनुष्का ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर लिखा, the result did not go our way and was heart breaking, but what an exciting enthralling match you fought right till the end girls. बता दें कि अनुष्का शर्मा की जो अपकमिंग फिल्म है उसमें वो झूलन गोस्वामी का किरदार निभा रही हैं, जिसका टाइटल है चकदा एक्सप्रेस। कुछ महीनों से बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान काफ़ी ज़्यादा बज़ क्रिएट कर रहे हैं मल्टीपल प्रोजेक्ट्स के साथ। वेल बता दें कि पठान तो आ ही रहा है, लेकिन इसके अलावा salman khan के साथ वो एक फिल्म करने जा रहे हैं। हम पहले भी आपको बता चुके थे कि टाइगर थ्री में शाहरुख खान एक कैमियो करने जा रहे हैं, जिसकी शूटिंग बहुत जल्द होने वाली है। ऐसा बताया जा रहा है कि बहुत जल्द शाहरुख खान salman khan के साथ टाइगर थ्री के लिए शूट करने वाले हैं। शाहरुख खान अपनी फिल्म पठान को शूट करने में काफ़ी बिजी चल रहे हैं और दूसरी तरफ salman khan भी शूटिंग में काफ़ी बिजी चल रहे हैं, लेकिन दोनों ब्रेक लेंगे और टाइगर थ्री के लिए शूट करेंगे।
Bollywood star kid Shanaya Kapoor, जो बेटी है संजय कपूर और महीप कपूर की, बता दें कि बहुत जल्द अपना बॉलीवुड डेब्यू देने जा रही हैं। वेल, एक्ट्रेस ने हाल ही में एक रैंप वॉक किया था और उनका ये जो रैंप वॉक था वो डेब्यू रैंप वॉक था, लेकिन सोशल मीडिया पर ये रैंप वॉक इतना ज़्यादा खास तरीके से लिया नहीं गया क्योंकि शनाया कपूर को ट्रोल किया गया अपने रैंप वॉक के चलते। शनाया एज शो स्टॉपर नज़र आई फैशन शो में डिज़ाइनर मनीष मल्होत्रा के कलेक्शन के लिए लैक्मे फैशन वीक में, लेकिन यहाँ पर उनका रैंप वॉक देखकर कई सारे लोगों ने अलग-अलग कमेंट्स लिखे और उनको ट्रोल किया। किसी ने कहा कि ऐसा लग रहा है कि एक डक वॉक कर रहा है। वहीं ऐसे ही फनी कमेंट्स फैंस के सामने निकल कर आए। बॉलीवुड एक्ट्रेस जाह्नवी कपूर हमें एज अ शो स्टॉपर नजर आई थी डिज़ाइनर पुनीत बलाना के लिए। बता दें कि हम बात कर रहे हैं डे फोर की of F D C I Lakme fashion week, जिन्होंने अपना नया कलेक्शन लक्ष्मी रिवील किया। जाह्नवी कपूर ने यहाँ पर एक बहुत ही एस्थेटिक लहंगा पहना था। उन्होंने एक ब्रिक बैकलेस मरून लहंगा पहना था और बैकलेस ब्लाउज पहना था जिसमें वो काफ़ी ज़्यादा फ्लॉलेस और गॉर्जियस लग रही थी। ये जो लहंगा था उसमें एक डल गोल्ड जरदोजी और गोटा एम्ब्रॉयडरी वर्क भी हुआ था, जिसके कारण ये लहंगा और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था जाह्नवी कपूर के ऊपर। इसी के ही पिक्चर्स सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रही हैं। एक्टर्स और कपल रणबीर कपूर और alia bhatt को रिसेंटली डिज़ाइनर बीना कानन के साथ देखा गया और दोनों की पिक्चर्स भी सामने आई इस डिज़ाइनर के साथ। और ये पिक्चर सोशल मीडिया पर इसलिए वायरल होती हुई नज़र आ रही हैं क्योंकि फैंस को ऐसा लग रहा है कि आलिया और रणबीर कपूर डिज़ाइनर से इसलिए मिले अपने वेडिंग के प्रिपरेशंस करने के लिए। ऐसा भी हो सकता है कि बहुत जल्द जो है दोनों की शादी हो जाए, इसीलिए दोनों डिज़ाइनर से मिलने गए। alia bhatt ने इस डिज़ाइनर के साथ एक फ़ोटो भी शेयर की और फैंस ने उनसे पूछा कि आप लोग कब शादी कर रहे हो। वेल, देखना ये है कि ये एक्साइटिंग न्यूज़ कब सामने निकल कर आती है। आलिया और रणबीर दोनों रिलेशनशिप में हैं 2017 से और काफ़ी टाइम से उनके मैरिज के रूमर्स चल रहे हैं। फिल्म द कश्मीर फाइल्स धमाका देती हुई नजर आ रही है बॉक्स ऑफिस पर। वेल, बता दें कि आए दिन ये फिल्म कोई ना कोई रिकॉर्ड तोड़ रही है। इस फिल्म में लीड रोल में हमें अनुपम खेर, मिथुन चक्रवर्ती, दर्शन कुमार और पल्लवी जोशी नजर आए हैं। वेल, ये फिल्म काफ़ी अच्छा कर रही है बॉक्स ऑफिस पर अब तक और इसी के चलते कई सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ ने इस फिल्म के बारे में बात की, लेकिन जो मेन बड़े-बड़े स्टार्स हैं उन्होंने अब तक इस फिल्म के बारे में बात नहीं की है। इसी के बारे में बात करते हुए एक न्यूज़ पोर्टल के साथ अनुपम खेर ने ये रिवील किया कि इंडिविजुअली salman khan ने उनको कॉल किया था और उनको कंग्रेचुलेट भी किया था।
लैक्मे फैशन वीक में कई सारे बॉलीवुड स्टार्स वॉक करते हुए नजर आ रहे हैं एस डिज़ाइनर्स के लिए। वहीं बता दें कि बॉलीवुड एक्ट्रेस Kangana Ranaut भी वॉक करती हुई नजर आई वेरी टैलेंटेड डिज़ाइनर वरुण चकीलम के लिए। वेल बता दें कि इसके पिक्चर्स कंगना ने अपने सोशल मीडिया पर शेयर किए, जिसमें हम उनको लैवेंडर कलर के लहंगे में देख सकते हैं और इस लहंगे में काफ़ी हैवी वर्क है। इसके अलावा कंगना ने सिल्वर कलर की ज्वेलरी और अपने बालों को, अपने मेकअप को काफ़ी सिंपल और मिनिमल रखा है। कंगना इन फोटोज़ में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही हैं और इन पिक्चर्स को शेयर करते हुए उन्होंने लिखा, Enjoyed working for the very talented Varun. My hair and makeup team always appreciates when I do heroine-like stuff. Bollywood actress Rakul Preet Singh अपनी अपकमिंग फिल्म अटैक को प्रमोट करती हुई नजर आ रही हैं। इन दिनों वो प्रमोशंस में काफ़ी ज़्यादा बिजी चल रही हैं। इसके साथ वो सोशल मीडिया पर भी अपनी फिल्म को प्रमोट कर रही हैं। हाल ही में रकुल प्रीत सिंह ने एक एक्सरसाइज जिम वीडियो शेयर की, जिसमें हम उनको एक हार्ड कोर इंटेंस वर्कआउट करते हुए देख सकते हैं और इस इंटेंस वर्कआउट को करते हुए उन्होंने jacqueline fernandez और टाइगर श्रॉफ को नॉमिनेट किया। वेल बता दें कि ये एक अटैक चैलेंज है जो रकुल प्रीत ने स्टार्ट किया है। इसके अलावा रकुल प्रीत आए दिन अपने प्रमोशनल लुक भी शेयर करती हुई नजर आती हैं। रिसेंटली उन्होंने एक ब्लैक कलर के टू पीस आउटफिट में कुछ फोटो शेयर की और ये उनका प्रमोशन लुक था जो काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लग रहा है।
आज के लिए इतना ही। बॉलीवुड के लेटेस्ट न्यूज और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.